Welcome to the teachers YouTube channel. आज हम Trick के साथ आपको प्राचीन शहरों के नाम अभी जस्ट पाँच या सात मिनट के अंदर हंड्रेड परसेंट आपकी एक्यूरेसी होगी। हंड्रेड परसेंट आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। कैसे? क्योंकि आज हम Trick के साथ देखेंगे और Trick में लिख कर दे देता हूँ कि आपको अभी दो पाँच मिनट के अंदर आपको बिल्कुल मुंह जुबानी याद हो जाएगी। तो चलिए, पहला क्वेश्चन है हमारा पंचकूला। जो आज का हमारा पंचकूला है तो इसका पुराना नाम क्या है? यह रही पंचकूला की एक प्यारी सी तस्वीर। तो बताइए इसका पुराना नाम क्या है? आ, मैं डायरेक्ट आपको आंसर ही बताऊंगा, या आप वीडियो को बीच में रोककर आपका जवाब भी देख सकते हैं और फिर आप मिलान कर लेना कि आपके कितने सही हुए कितने गलत हुए। देखिए, आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी पंचकूला, पंचकूप। पंचकूला का पंचकूप। पंचकूप कैसे आया? अगर आप पंचकूला में देखेंगे, पंचकूला, पंचकूला में अगर आप देखोगे पंच, पहला जो पंच है पंच, ये वाला पंच और कू, जो ये पहले तीन वर्ड आते हैं, ये वाले तीन, तो यही सेम तीन वर्ड आते हैं पंचकूप के अंदर। जस्ट आपको इतना सा ध्यान रखना है कि जब भी आपका चाहे अब मिलता जुलता कितना भी आंसर दे दे, जैसे कि इसमें पंचमुखी, पंचमपुर, पंचकूला बिल्कुल मिलते जुलते हैं, लेकिन अगर आप तीसरा वर्ड देखोगे, पहले दो तो सब में है, लेकिन अगर आप तीसरा देखोगे जैसे पंचकूला है, पंचकूला तो पुराना प्राचीन नाम हो ही नहीं सकता, क्योंकि जब प्राचीन पूछ लिया तब क्या हुआ आपका पंचकूप, पंचकूला का पंचकूप। और पंचकूप का क्या मतलब है? जैसे आपको वर्ड दिखाए कूप, कूप का मतलब है झरना, पांच झरने थे वहाँ पर, तो इसी वजह से इसको पंचकूप बोलते थे, जो कि आज का वर्तमान क्या है आपका पंचकूला। आपको पूरी की पूरी Trick रटवा दूंगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। Very very most important, Pehowa. Pehowa जो कि कुरुक्षेत्र डिस्ट्रिक्ट के अंदर है, तो इसका प्राचीन नाम क्या है बताइए। आपके सामने यह चार ऑप्शन रहे, तो साथ साथ में आप खुद का मिलान भी कर सकते हैं। देखिए पेहवा, अगर आप वर्ड को देखते हैं, पेहवा, पेहवा में आपको एक वर्ड दिख रहा है पी, पी अगर आपको दिख रहा है पी, जो पहला वर्ड है पी, इसको देखिए आप, पी, जो पी वर्ड है इसको अब आप मिलाइए, पी वर्ड को आप मिलाइए यहाँ पर प्रथुदक, ये प्रथुदक है, यहाँ पे ओ की मात्रा भी है, प्रथुदक। देखिए जो प्रथुदक है, प्रथुदक, इसमें आपको दिख रहा है दुख, दुख जैसे एक साउंड हमें बाद में सुनाने सुनाई दे रही है, प्रथुदक, दुख, प्रथुदुख, दुख। तो दुख, तो दुख तो हर एक व्यक्ति की लाइफ के अंदर है ही है दुख। और दुख, जिस भी इंसान ने दुख को पी लिया तो वह अपनी लाइफ के अंदर जो चाहेगा वही उसको मिलेगा। तो मैं दोबारा बता देते हूँ, पिहेवा, पिहेवा के अंदर क्या आया? पी, और पीना क्या है? दुख, और दुख आ रहा है प्रुदक, प्रुदक, प्रुदुक, प्रुदक, प्रुदुक। तो यहाँ से आप ये वैसे प्रुदक, पृथुदक का कड़ा है, घड़ा होता है ये पृथुदक, पृथुदक इनका जो प्राचीन नाम है वह है, ये राजा का घड़ा इसको बोलते हैं पृथुदक को। लेकिन अब आपको याद कर लेना है यह है पी से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। टेंशन मत लीजिए, लास्ट में आपको सब याद मिलेंगे, मैं आपका टेस्ट भी लूँगा इसी वीडियो में। जींद, जींद का प्राचीन नाम क्या है? दूधनगर, जयंती नगर, जयंती नगर या जिंदगी नगर या फिर जूली नगर। देखिए जींद, जींद, अब आप देखिए एक बात को, जो जींद है वह हरियाणा का हार्ट कहा जाता है। क्यों? क्योंकि यह हरियाणा के ठीक सेंटर में है, बीच में है। अब आप खुद देखिए, जो भी व्यक्ति बीच में होता है तो उसकी तो जय जय होती है, जय जय। क्यों? क्योंकि वह सबके सेंटर में है। तो जींद किस में है? सेंटर में। और क्या होती है? जय जय। यहाँ पर देखिए जय, जयंती, जय वर्ड आ रहा है, तो जय किसकी होती है? जो हार्ट, जो बीच में होता है, और बीच में कौन है? जींद। तो आपको जींद शहर का प्राचीन नाम ध्यान हो जाएगा। अब देखिए ऐलनाबाद, थोड़ा सा डिफिकल्ट है, आंसर देने की कोशिश कीजिए। और ऐलनाबाद रेलवे स्टेशन की जो तस्वीर है आपके सामने है। ऐलनाबाद देखिए, ऐलनाबाद देखिए, ऐलनाबाद को आप रिलेट कीजिए जैसे ए एल, जो आपको स्टार्टिंग में वर्ड दिख रहा है, ये वाला, ये वाला जो एल है, ये एल, आप इसको रिलेट कीजिए हिल से, हिल, हिल, हिलना। आप ऐलनाबाद को हिलनाबाद ही याद कीजिए, हिलना, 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 यानी कि कोई हिल रहा है। और हिलता कोई भी कैसे है? खड़ा हुआ है तभी तो हिलेगा भाई। अगर कोई इंसान खड़ा है तभी तो हिलेगा। खड़ा यानी कि खड़ी, कोई लेडीज खड़ी है, वह खड़ी खड़ी हिल रही है, तब क्या हो गया आपका ऐलनाबाद। खड़ी है कोई लेडीज, वह हिल रही है खड़ी खड़ी, तब क्या हो गया ऐलनाबाद। क्यों हिल रही है? शायद कमज़ोर होगी तो, है ना, तो खड़ी है तो इस वजह से वह हिल रही है ऐलनाबाद। जस्ट Trick के लिए हम आ, इन सब वर्डों का यूज कर रहे हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, महेंद्रगढ़, काफ़ी इंटरेस्टिंग Trick है, ध्यान दीजिएगा। महेंद्रगढ़ का रेलवे स्टेशन ध्यान दीजिएगा। महेंद्रगढ़, महेंद्र एक ताऊ का नाम है, महेंद्र, महेंद्र एक ताऊ जी का नाम है। और उसके कान, किसके? ताऊ महेंद्र के कान थोड़े से बड़े हैं, जैसे कि कुछ लोगों के हो जाते हैं। क्या कान? ताऊ महेंद्र के कान। यह रहा ताऊ महेंद्र, यहाँ पर अगर आपको दिख रहा है इस तस्वीर में ताऊ महेंद्र और उसका लड़का। अभी रेलवे स्टेशन पर रेल आने वाली है, ठीक है। तो ताऊ महेंद्र के जो कान हैं वो थोड़े से बड़े हैं और इसी वजह से इसके पूरे गांव के अंदर पहचान है। क्या बड़े हैं? कान। जस्ट आपका यही तो आंसर है।
कन्नौड़, कान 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 नोड, कान नोड, कान ओड, ओड मतलब कि ओड बहुत बड़े हैं उसके कान। महेंद्र ताऊ के क्या है, कान बहुत बड़े हैं। हो गया ना याद, तभी तो बोला था आपको कि आप आज आपको बिल्कुल रटवा दूंगा। हिसार, देखिए हिसार, ये हिसार का रेलवे स्टेशन की प्यारी सी तस्वीर है जो कि काफ़ी पुरानी फिल्मों में, एक दो फिल्मों में यूज भी की गई है। देखिए हिसार, हिसार को आप याद कर लीजिए हिसाब से, हिसाब, क्योंकि हिसाब तो हम सभी के साथ चाहे कोई भी हो पूरा ही रखना चाहिए। हिसाब, अब हिसाब देखिए, हिसाब कैसा होना चाहिए भाई, एक एक पाई का होना चाहिए, एक एक, एक एक पाई का होना चाहिए, एक एक पाई का, एक एक पाई, यानी कि पूरा का पूरा होना चाहिए। क्या होना चाहिए, पूरा का पूरा होना चाहिए, ठीक है, आ, पूरा का पूरा होना चाहिए, एक एक पाई का, एक एक क्या बोलिए या फिर एक एक बोलिए। और एक एक यहाँ पर आपको दिख रहा है, एक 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 एक, क्या हो गया इसका, आप हिसार को रिलेट करेंगे हिसाब से, क्योंकि आपको जस्ट रै के स्थान पर बै लगाना है। हिसाब, हिसाब किसका होना चाहिए, एक एक पाई का, ऐसा ही होता है और ऐसा ही होना चाहिए। आपको याद हो चुका है, सबकॉन्शियस माइंड में आपके जा चुका है, आप टेंशन मत लीजिए क्योंकि अभी आपका टेस्ट भी मैं लेने वाला हूँ। देखिए पलवल, ये पलवल शहर की एक प्यारी सी तस्वीर है। देखिए पलवल, जो पलवल का प्राचीन क्या नाम है, पलवल का बिल्कुल सिंपल है, अपलवा, ए प ल व आ, अपलवा, क्योंकि पलवल इसी के अंदर छिपा हुआ है, अपलवा, बस इसके जस्ट आगे आपको आ लगा देना है, अपलवा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, गोहाना। देखिए Gohana very very important. Gohana, Gohana को आप कैसे याद रखेंगे, गोहाना, गोहाना को आप जब भी आप लिखते हैं गोहाना, आप एक काम कीजिएगा, जो ये गा है मैं इसको थोड़ा सा रेड कलर का कर लेता हूँ, गा को आप पूरा मिला दीजिएगा। अभी क्या हो गया, माँ, अभी ये क्या हो गया, मोहाना। तो जिस वर्ड के लास्ट में आपको मोहाना दिखाई दे, गवन मोहाना, तो वही हो जाएगा आपका राइट आंसर। तो यह भी बिल्कुल प्यारी सी ट्रिक है और यह आपको याद हो चुकी है, आप टेंशन मत लीजिएगा। और यह है गोहाना की रेलवे जंक्शन की, रेलवे स्टेशन की एक प्यारी सी तस्वीर। रानिया, यह थोड़ी सी डिफ़िकल्ट ट्रिक थी, लेकिन हमने इसको भी थोड़ा सा आसान ही बना दिया। यह है रानिया के जो पुलिस स्टेशन है उसकी एक प्यारी सी तस्वीर है। रानिया, रानिया का प्राचीन नाम क्या है, पहले बताइए कि रानिया किस जिले में है, तो सिरसा जिले में है रानिया, है ना, हाँ सिरसा जिले के अंदर है। क्या कोई बता सकता है कि रानिया का अभी विधायक कौन है? रानिया का पिछली बार कौन था रानिया से, क्या हमारे बिजली मंत्री थे, कौन थे, उनका नाम बताइएगा। अब की बार कौन है?
क्या आपके बार बीजेपी के कैंडिडेट बने हैं या फिर कांग्रेस के? ओके, चलिए अपने टॉपिक पर वापस लौटते हैं। बताइए रानिया का प्राचीन नाम क्या है? अब आप रानिया देखिए, रानिया आप एक बार प्राचीन समय में चले जाइए, जब बोला जाता है कि एक राजा के पास सौ सौ रानियाँ होती थी, तब क्या होता था? अगर आपने देखा भी होगा, कोई पुरानी मूवी देखी होगी या कोई नॉवल पढ़ा होगा, तो उसके अंदर बात साफ साफ लिखी जाती है कि एक राजा महाराजा के पास साठ सत्तर या सौ रानियाँ होती थी, ठीक है। लेकिन अगर आपने नोट किया हो, जब भी बारिश होती थी तब पहले डायरेक्टली बारिश नहीं हुई, यह पता नहीं क्या एक लॉजिक था, क्योंकि पहले पहले गर्जन होती थी, गर्जन के बाद बहुत ज़्यादा, इतनी बहुत ज़्यादा बारिश होती थी। तो जो गर्जन वर्ड है वहाँ से हम रिलेट करेंगे गरज, और गरज को आप कैसे रिलेट करोगे कि गरज पता नहीं वो किस चीज़ की गरज होती थी। तो रानियाँ जहाँ पे सबसे ज़्यादा थी वहीं पे सबसे ज़्यादा गरज होती थी। इतनी बातें आपको रिलेट कर लेनी है। हो सकता है कि एक बार आपको समझ में ना आए, दो बार वीडियो को देख लीजिएगा, स्पेशली यही वाला जो क्वेश्चन है नाइन्थ क्वेश्चन, लेकिन आपको याद हो जाएगा, बड़े अच्छे से याद हो जाएगा ये वाला टॉपिक। देखिए बुढ़िया जो कि यमुनानगर के अंदर एक शहर है, यह उसकी एक प्यारी सी तस्वीर है यमुनानगर की। आ, तो बताइएगा कि उसका जो प्राचीन नाम है वह क्या है। यमुनानगर के अंदर है बुढ़िया। देखिए बुढ़िया से आप याद कीजिए बुढ़ापा, क्योंकि बुढ़ापा के अंदर ही बुढ़िया बनेगी, वैसे तो नहीं बन सकते भरी जवानी। तो जो बुढ़ापा है, बुढ़ापा के अंदर अगर सुख मिल जाता है तो उसका बुढ़ापा अच्छे तरीके से व्यतीत हो जाता है, है ना। अगर दुख मिलता है तब लगता है कि मैंने पूरी ज़िंदगी कुछ नहीं कमाया। तो सुख कहाँ पर वर्ड दिखाई दे रहा है, देखिए यहाँ पर दो बार सुख दिखाई दे रहा है और बीच में है माँ, सु, सुमक सुख, सुमक सुख। जिस भी वर्ड के लास्ट में आपको सुख दिखाई दे कि वो बुढ़ापा के अंदर हमें सुख मिलना चाहिए। तो यह दस क्वेश्चन आज की इस वीडियो में हमने किए हैं और अभी आपका टेस्ट भी लूँगा। The teachers YouTube channel लगातार आप लोगों के लिए छोटी छोटी ट्रिक्स की वीडियो या फिर एक लेक्चर फॉर्मेट में लगातार आपको अपलोड करवा रहा है। अगर आप HTET की तैयारी कर रहे हैं, हरियाणा CET की तैयारी कर रहे हैं या CTET की तैयारी कर रहे हैं, तो या फिर हरियाणा का कोई भी एग्ज़ाम के लिए आप तैयारी कर रहे हैं, तो अगर आप फुल कोर्स फ्री में देखना चाहते हैं तो उसकी प्लेलिस्ट है, आप वहां जाएं, आपको कोई भी इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली लेक्चर नंबर एक से शुरू कर सकते हैं। अगर आप हरियाणा HTET की तैयारी कर रहे हैं तब भी आपके लिए एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो आप उसमें Haryana GK HTET specially HTET GK के नाम से एक प्लेलिस्ट है, आप देख लो, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। अगर आप सी CTET की तैयारी करना चाहते हैं तो एसएसटी की क्लास भी आप लोगों के लिए एक प्लेलिस्ट बना रखी है, उसमें आपको अच्छे तरीके से हर एक दिन उसके अंदर आपको वेरियस टाइप के जो पी वाई क्यू हैं वो डाले जा रहे हैं, आपको विद कंसेप्ट समझाया जा रहा है, तो वह भी काफ़ी अच्छी सीरीज हम लोगों ने चला रखी है। तो अब आप मुझे कमेंट करके यह बताइए कि जो बुढ़िया शहर है, बुढ़िया, जो बुढ़िया शहर है कहाँ पे है? यमुनानगर के अंदर है। इसका प्राचीन नाम क्या था? ओके, और एक और बता दीजिए आप मुझे, आप मुझे बताइए जो रानिया, जो रानिया शहर है उसका प्राचीन नाम क्या था? रानिया कहाँ पे है? सिरसा के अंदर है। अगर आप यह वीडियो पूरी देख रहे हो यहाँ तक, तब आपको इन दोनों के मुझे कमेंट करके बताने हैं आंसर। ओके, तो इसका सेकंड पार्ट भी है, लेकिन अगर आप कहोगे कि सर हमें यह Trick वाला आपकी वीडियोज़ काफ़ी पसंद आई, तब मैं आपके लिए वह पार्ट भी लेके आऊँगा और, और भी बहुत सारी वीडियोज़ Trick की हेल्प से। लेकिन अगर आप कमेंट करोगे मुझे लगा कि हाँ आपको वीडियोज़ पसंद आ रही है। सो आप जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं आपको बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं और भगवान करे कि आप एग्ज़ाम पास करें और हमें आप मिठाइयाँ खिलाने के लिए मंच पर आएँ। Okay, thank you guys.